Hello everyone, welcome to wifistudy changing the way of learning. Hello everyone, welcome to wifistudy changing the way of learning. स्वागत है आप सभी का इंडिया के number one study channel wifistudy पे। सो गाइज, जैसा कि आप सभी को मालूम है, सुबह डेली सुबह पाँच बजे मंडे टू सैटरडे अपना एक इंपॉर्टेंट सेशन होता है दस पंद्रह मिनट का, जहाँ पे हम लोग कई सारे सवाल जो कि कवर करते हैं जो आपके आने वाले एग्जाम के लिए होते हैं। और इसके अंदर हम लोग काफ़ी कुछ है जो कि कवर करते हैं, यानी कि डेली के जो महत्वपूर्ण सवाल है वो हम लोग कवर करते हैं। इस सेशन को आप सभी को मालूम है बहुत टाइम से मैं रेगुलर लेके चल रहा हूँ ताकि आप लोगों के क्वेश्चन एंड आंसर सेशन जो है वो हमेशा चलता रहे
अपना एक इंपॉर्टेंट सेशन होता है।
और आपको कभी भी कोई दिक्कत है जो कि एग्जाम के अंदर डायरेक्टली क्वेश्चन देखने को मिले। तो चलिए शुरुआत करते हैं हमेशा की तरह। जैसा कि आप सभी को मालूम है, सबसे पहले Unacademy प्लस के बारे में जानेंगे, जहाँ पे चालीस प्लस एग्ज़ाम की तैयारी करवाई जाती है, डिस्काउंट भी मिलता है। अगर आप बी एच यू टेन या भुवनेश टेन यूज़ करते हैं तो टेन परसेंट आपको डिस्काउंट है जो कि U P S C, P C S, defence, banking, S S C सभी एग्ज़ाम के लिए मिल जाता है। आपको सारे टॉप एजुकेटर्स पढ़ाते हैं यहाँ पे, ठीक है। आपको यहाँ पे बारह, चौबीस, छत्तीस महीने का कोई भी प्लस कोर्स ले सकते हैं आप यूपीएससी का। और आपको ऐप डाउनलोड करनी होती है, मोबाइल नंबर डालना होता है, उसके बाद में यहाँ पे अपना गोल सेलेक्ट करना होता है, प्लस में जाना होता है, गेट सब्सक्रिप्शन पे बारह या चौबीस मंथ पे, और आप यहाँ पे बी एच यू टेन लगा सकते हैं, ठीक है। अगर आप चाहें तो SSC का प्लस कोर्स ले सकते हैं, जहाँ पे अभी मैंने बायोलॉजी की क्लासेस स्टार्ट करी है, साइंस पढ़ाना स्टार्ट किया है, तो आप ज्वाइन कर सकते हैं। और एक बच्चे की एजुकेशन भी आप स्पॉन्सर कर सकते हैं smile for all society dot O R G की वेबसाइट पे जाके एक हैप्पीनेस सब्सक्रिप्शन लेके पाँच सौ रुपये पर मंथ में। मैंने आपसे सवाल पूछा था सैटरडे को, नए प्रेसिडेंट साउथ कोरिया के किसको बनाया गया है, याद है आपको? मैंने तो यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा, यून आपका यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा,
Smile for all society dot O R G की वेबसाइट पे जाके।
ठीक है। प्रदेश ने एक सवाल पूछा है, सर मैं एम पी पी सी एस दे रहा हूँ, मुझे कलेक्टिव सेट मिल सकता है क्या? यार प्रदेश पॉसिबल नहीं है, आपको टेलीग्राम पे जो पीडीएफ होती है उसी से ही खुद ही एक सेट है जो कि बनाना पड़ेगा। आज का पहला सवाल, भारत और किन अन्य देशों ने ग्यारह मार्च को नई दिल्ली में द्विपक्षीय व्यापक मुक्त वार्ता फिर से शुरू करी है? Bilateral comprehensive free trade talk जो स्टार्ट करी है इंडिया ने, वो किसके साथ में? कनाडा के साथ में रिसेंटली स्टार्ट करी है, ठीक है इस तो डी आपका फोर आपका बिल्कुल सही जवाब होगा। हम चाहते हैं कि वापस से ट्रेड हमारा आगे बढ़े, इसीलिए हमने कनाडा के साथ में ये ट्रेड वार्ता है जो कि करी है, ठीक है। पीयूष गोयल है जो कि इसको हेड कर रहे हैं। इसके अलावा इंडिया और ऑस्ट्रेलिया ने भी रिसेंटली टूरिज्म को बढ़ावा देने के लिए साइन किया है पैक्ट। इंडिया जापान ने भी किया है, है ना। ये दो बातें भी आपको ध्यान रखनी है।
I R D A I के नए अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? मैं क्वेश्चन आपको एकदम शॉर्ट में बताऊंगा ताकि आपको दिक्कत नहीं आए, आप बिल्कुल इजीली याद रख सकें। I R D A I के जो हेड बनाए गए हैं उनका नाम है देबाशीष पांडा। पांडा सरनेम थोड़ा सा अलग है तो आप इजीली याद कर सकते हैं, एग्जाम में कभी भूलोगे नहीं, ठीक है, समझ गए। अपॉइंटमेंट्स की बात करें तो एल आई सी म्यूचुअल फंड के बनाए गए कुछ टाइम पहले रामाकृष्णन जी, ये भी इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट्स हैं, बाकी कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है। चलो good morning, good morning everyone, सब लोग ज्वाइन कर लो। मैं बहुत अच्छा हूँ, ज्ञानती कुमारी। इसके अलावा एन सी ई आर टी के दिनेश प्रसाद जी बनाए गए, सभी को मालूम ही है। विजय शेखर शर्मा को यूनिवर्सल एक्सेप्टेंस स्टीयरिंग ग्रुप के एम्बेसडर बनाए गए। कल परसों इनके अंदर इनकी इन्होंने गाड़ी ठोक दी थी एक एस पी वेस पी के गाड़ी के ऊपर, तो उनको चालान वालान लगा के जमानत मिली है। अभी अच्छे दिन नहीं चल रहे शेखर शर्मा के। चलो, निम्नलिखित में से किस कंपनी ने मार्च 2022 में first primary market investment platform one up का आईपीओ लॉन्च किया है? बताइए। अगर आपको आईपीओ में पैसा लगाना है तो वन अप नाम का प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है किसके द्वारा? बिल्कुल सही है, आईआईएफएल होल्डिंग लिमिटेड के द्वारा ऐसा किया गया है। ठीक है, तो आईआईएफएल सिक्योरिटीज़ ने वन अप नाम का देश का पहला आईपीओ में इन्वेस्ट करने वाला प्लेटफॉर्म है जो कि बनाया है। अरे बिल्कुल सही बात है, पंडा है, मुझे भी दिख रहा है भाई पंडा है, लेकिन आपको याद करने के लिए बता रहा हूँ, पांडा से याद कर लो, आपके लिए आसान हो जाएगा। सॉरी, ठीक है, तो वन अप है जो कि इस प्लेटफॉर्म का नाम है। आईआईएफएल की बात करें, निर्मल जैन इसके सीईओ हैं, हेडक्वार्टर इंडिया में, 1995 में इसकी शुरुआत है जो कि हुई थी। एक फाइनेंशियल सर्विस कंपनी है, मुंबई में इसका हेडक्वार्टर है। कौन सी स्टेट गवर्नमेंट ने रिसेंटली 3.21 लाख करोड़ रुपए का बजट पेश किया? अभी काफ़ी सारे राज्यों के बजट है जो कि पेश हुए हैं, जिसमें से सवा तीन लाख करोड़ का जो हुआ है वो किसका? वेस्ट बंगाल का है जो कि हुआ है। ठीक है, है ना, चंद्रिमा जी करके यहाँ पे फाइनेंस मिनिस्टर है, उनके द्वारा इसको लॉन्च किया गया है। चलिए, और तो इसके अलावा कुछ खास इसके अंदर नहीं है। आठ बजे वाली क्लास में किसी भी राज्य के अंदर अगर कोई बजट में स्पेशल होता है ना, तो मैं आठ बजे वाले सेशन में आपको कवर करवा देता हूँ, तो चिंता की कोई बात नहीं है। जैसे कि इन्होंने एक गवर्नमेंट स्कूल ओपन किया है, open air classroom programme, Pranay Pare Shikshalaya इनका नाम है, प्राइमरी और प्री प्राइमरी स्टूडेंट्स के लिए परे शिक्षालय।
ठीक है, और स्कॉच अवार्ड भी मिला था इनको ease on doing business initiative के लिए। चलो, जगदीप जी अभी गवर्नर हैं यहाँ पे। मार्च 2022 में किस बैंक ने परिसंपत्ति पुनर्निर्माण कंपनी NARCL में 55 करोड़ रुपए में 2% हिस्सेदारी खरीदने में सहमति व्यक्त करी है? NARCL में 2% खरीद रहे हैं हिस्सेदारी 55 करोड़ रुपए में। कौन खरीद रहा है? ये पंजाब और सिंध बैंक खरीद रहा है। तो थर्ड आपका सही जवाब हो जाएगा। ठीक है गाइस, तो पंजाब और सिंध बैंक ने 2% हिस्सेदारी 55 करोड़ में खरीदने के लिए रिकंस्ट्रक्शन कंपनी के अंदर हामी भरी है NARCL के अंदर। ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। और दिल्ली के अंदर इनका हेडक्वार्टर है। वीर सिंह इसके फाउंडर थे। 1908 में इस बैंक की शुरुआत है जो कि हुई थी। मार्च 2022 में केंद्र सरकार द्वारा जारी स्थानीय निकाय अनुदान प्राप्तकर्ताओं की सूची में कौन सा राज्य नहीं है? बताइए। सेंट्रल गवर्नमेंट जो है ना वो लोकल बॉडी ग्रांट देती है, लेकिन किसको नहीं मिला? छत्तीसगढ़ को दोस्तों नहीं मिला है। ये आपका सही जवाब होगा। ठीक है, ध्यान रखिएगा। सैनिटेशन के लिए, ड्रिंकिंग वाटर के लिए, इन सब चीज़ों के लिए लोकल फंड है जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा अवेलेबल करवाए जाते हैं। ओके, चलिए, छत्तीसगढ़ ने कुछ टाइम पहले इनिशिएटिव लॉन्च किया था, राजीव गांधी ग्रामीण भूमिहीन कृषि मजदूर न्याय योजना। मोदी जी के द्वारा पीएम डिवाइन स्कीम भी लॉन्च करी गई नॉर्थ ईस्ट के लिए। ये एक दो बातें और आपको पता होनी चाहिए। कौन सी कंपनी ने पार्टनरशिप करी है पेट्रोकेमिकल इंजीनियरिंग और टेक्नोलॉजी के साथ में, ये आपको बताना है, ताकि अपने कैंपस को सोलर कैंपस है जो कि बना सके। ऐसा करने वाला कौन सा कंपनी है? Indian renewable energy development agency है, IREDA के साथ में मिलकर करार पेट्रोकेमिकल इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी ने दोस्तों किया है, ताकि सोलर प्रेमिसेस है जो कि अपना बना सके। ठीक है, आने वाले दिनों के अंदर आप देखोगे ना आ, तो हर जगह पे आपको सोलर ही नज़र आएगा। आज भी वैसे क्या हर जगह जो बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स है वहाँ पे सोलर से काम चलता है, ताकि लॉन्ग टर्म में दिक्कत नहीं आए। ठीक है, Pradeep Kumar IREDA के अभी CMD है, दिल्ली में हेडक्वार्टर है। 87 में रिन्यूएबल एनर्जी को आगे बढ़ाने के लिए इस कंपनी की शुरुआत है जो कि करी गई थी। कौन सी कंपनी को फर्स्ट रैंक मिला है मिनिस्ट्री ऑफ पेट्रोलियम और नेचुरल गैस के स्वच्छता पखवाड़ा अवार्ड के अंदर? कौन सी कंपनी है ये? यहाँ पर है इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड। 4 आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए, बहुत अच्छी बात है। तो उनको नंबर 1 अवार्ड है जो कि स्वच्छता पखवाड़ा अवार्ड के अंदर मिला है हरदीप सिंह पुरी के द्वारा। ठीक है, चलिए इसी के साथ में अभी इंडियन एनर्जी इंडेक्स भी लॉन्च किया गया था, है ना। और ये एकमात्र गैस एक्सचेंज है अपना इंडिया का, जिसमें I G X, O N G C, Torrent, Adani gas, ये सारे के सारे इन्वेस्टर्स हैं। दिल्ली में हेडक्वार्टर है, 2008 में इसकी शुरुआत हुई थी। किस यूरोपियन कंट्री ने कैटलिन को अपनी फर्स्ट एवर फीमेल प्रेसिडेंट है जो कि अपॉइंट किया है, मतलब अभी सेलेक्ट किया है। पहली फीमेल प्रेसिडेंट जो बनाया है वो किसके द्वारा? हंगरी के द्वारा चुनी गई है। ये आपका बिल्कुल सही जवाब होगा। कैथलीन नोवाक इनका नाम है। 5 साल के लिए ये बनाई गई है। ठीक है, कोई परिवार में इनका कोई भी रिलेटेड है जो कि पॉलिटिक्स में नहीं है। ठीक है, इन्होंने statue of bitcoin founder Satoshi Nakamoto का भी अभी फाउंड किया, मतलब उसको एक स्टैचू को अनवील किया। बुदापेस्ट कैपिटल है, फॉरेन यहाँ पे करेंसी है जो कि चलती है। इंटरनेशनल गोल्फ प्लेयर कौन से हैं जिनको world golf hall of fame में शामिल किया गया? अक्षय बोल रहे हैं सर आप 5 बजे पढ़ाते के बाद सो जाते हैं क्या? अक्षय बेटा 8 बजे भी क्लास होती है अपनी करंट अफेयर की, मालूम है ना, जिसके अंदर हम लोग एक दिन पुराना करंट अफेयर नहीं करते। हम लोग डेली जो सुबह अखबार आता ना 5 बजे, जो उस अखबार को कवर करते हैं। तो आने वाले 3 घंटे के अंदर जो है, मतलब अब तो 6 बजे होती है क्लास, पहले 8 बजे होती थी, अभी 6 बजे हो रही है। तो 6 बजे होती है, तो अभी मैं आने वाले 1 घंटे के अंदर और न्यूज़पेपर पढ़ूंगा उसके अंदर, फिर और ऐड ऑन करूँगा, ठीक है, तो फिर क्लास होगी, तो सोने का सवाल नहीं है। चलिए टाइगर वुड्स आपका बिल्कुल सही जवाब है। आपकी फ़ोटो में ही देख लिया आप सभी लोगों ने, बहुत ही अमेजिंग प्लेयर है, बहुत ही बड़े प्लेयर है। चलिए ठीक है, लुसैन के अंदर इंटरनेशनल गोल्फ का फेडरेशन का हेडक्वार्टर है। युवा विज्ञान कार्यक्रम या युवा वैज्ञानिक कार्यक्रम किसके द्वारा स्टार्ट किया गया स्कूली बच्चों के लिए? लक्की बोल रहे हैं सर आप लाइव हो क्या? हाँ बिल्कुल भाई, लक्की लाइव है एकदम। <laughs> ठीक है, चलिए आंसर हो जाएगा इसरो। ठीक है गाइज, तो इसरो के द्वारा ये बच्चों के लिए, स्कूल के बच्चों के लिए यूवी का नाम का प्रोग्राम है जो कि लॉन्च किया गया है, ताकि स्पेस टेक्नोलॉजी के बारे में, स्पेस साइंस के बारे में बेसिक नॉलेज है जो कि बच्चों को हो सके। ठीक है, चलिए, तो काफ़ी अच्छा प्रोग्राम है, 150 बच्चे इसमें पूरे देश में सेलेक्ट भी होते हैं।
जिनको काफ़ी जानकारी दी जाती है। पांच स्टेशन के अंदर जो है लेके जाया जाता है इन सभी जगह पे। जैसे भी विक्रम साराभाई है तिरुवनंतपुरम में, सैटेलाइट सेंटर है बेंगलुरु में, एप्लीकेशन सेंटर है अहमदाबाद में, रिमोट सेंसिंग हैदराबाद, है ना। चलो, कौन से चीफ मिनिस्टर ने रिसेंटली रिज़ाइन किया है ताकि नई सरकार बना सके? बहुत सारे यार, पांच राज्यों के अभी इलेक्शंस हुए हैं, पांच राज्यों के सीएम ने रिज़ाइन दिया है ताकि वापस से सरकार बना सके, और जिसमें से गोवा भी एक ही है। इन सब में से कहाँ पे इलेक्शंस हुए हैं अभी? गोवा के अंदर हुए हैं, ठीक है। चलिए, श्रीधरन पिल्लई वहाँ पे अभी गवर्नर हैं, ठीक है। दो लोकसभा एक राज्यसभा वहाँ पे सीटें हैं। N A F, N A B R, N A B F I D will regulate करेगा, सुपरवाइज करेगा ऑल इंडिया फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन, कौन से आरबीआई एक्ट के अंडर में? N A B F I D ये रेगुलेशन करेगा सारे फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन को। आरबीआई एक्ट 1934 के अंदर आया था, उसकी पावर की वजह से, ठीक है, समझ गए। All India financial institution RBI act 1934 के तहत है, जो कि ऐसा फैसला लिया गया है। ये ऑर्गेनाइजेशन बनाई गई है N A F, N A B F I D, ये रेगुलेट करेगी, ध्यान रखेगी सारे के सारे फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस का इंडिया के अंदर, है ना, ताकि लॉन्ग टर्म डेवलपमेंट हो सके। एग्जिम BANK है, नाबार्ड है, सब ये क्या बोलते हैं आपका सिडबी है, नेशनल हाउसिंग फाइनेंस है, सबको जो है ये ध्यान रखेगी। चलिए, सुप्रीम कोर्ट ने अपॉइंट किया है chairperson of a high powered committee, जो कि चार धाम परियोजना के इम्पैक्ट के बारे में देखेंगे। बताइए किसको अपॉइंट किया गया है? आंसर क्या हो जाएगा आपका? ए के सिकरी साहब आपका सही जवाब हो जाएगा। तो ए के सिकरी साहब दोस्तों वो पर्सन है जिनको चार धाम महामार्ग विकास परियोजना के इम्पैक्ट के बारे में बताने के लिए हेड बनाया गया है। पहले ये एक्स सुप्रीम कोर्ट के जज है, जो कि हाई कोर्ट के पहले एक्स जज है जो कि सुप्रीम कोर्ट के हुआ करते थे, ठीक है। चार धाम प्रोजेक्ट के अंदर आपके गंगोत्री, यमुनोत्री, केदारनाथ, बद्रीनाथ में 900 किलोमीटर का डेवलपमेंट है, रोड से का कंस्ट्रक्शन है जो कि किया जा रहा है। कौन सा राज्य खेतान और मानचित्र सहित डिजिटल भूमि दस्तावेजों की डोर स्टेप डिलीवरी शुरू करेगा? आपके जो लैंड के डॉक्यूमेंट्स है ना, उनको डिजिटाइज फॉर्मेट में करके घर पे भेजेगा। कहाँ पे? बिहार के अंदर। तो ए आपका यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। तो बिहार गवर्नमेंट ने ये सुविधा है जिसका नाम है खेतान, ये लॉन्च करी है, ठीक है, ताकि आपको घर पे ये फैसिलिटी मिल सके। चलिए, ICC women cricket world cup के अंदर सबसे ज़्यादा कैप्टनशिप करने वाली कौन से प्लेयर बन चुकी है? अगर आईसीसी वुमेन वर्ल्ड कप के बारे में बात करें तो सबसे ज़्यादा कैप्टनशिप करने वाली मिताली राज बन चुकी है। सबसे ज़्यादा मैचेस और भी इन्होंने खेले हैं। ओके, 24 गेम के अंदर इन्होंने वर्ल्ड कप में टीम में लीड किया है। ठीक है, चलिए इसके अलावा तो कुछ खास नहीं है। इसके अलावा अगर आपको इंडिया में किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी करनी है तो आप Unacademy पे बी एच यू टेन या भुवनेश टेन यूज़ करके टेन परसेंट ऑफ और जो भी लेटेस्ट ऑफर्स है वो आप ले सकते हैं। आपको UPSC, PCS, Defence, Banking, SSC इन सभी के अंदर मदद मिलेगी। ये सारे के सारे टॉप टीचर्स हैं। आपको ऐप डाउनलोड करना है, मोबाइल नंबर डालना है, गोल सेलेक्ट करना है यहाँ पे फोर्टी प्लस एग्ज़ाम के लिए, प्लस में जाना है गेट सब्सक्रिप्शन पे बारह या चौबीस मंथ और यहाँ पे बी एच यू टेन नीचे की तरफ लगाना है। अभी एक घंटे में फिर से मिलेंगे, ज्वाइन कर लीजिएगा। क्वेश्चन ऑफ द डे है नाबार्ड को लेकर, कौन से राज्य ने नाबार्ड के साथ में हाथ मिला है ताकि फिशरीज इंफ्रास्ट्रक्चर को बढ़ावा मिल सके? ठीक है, चलिए आज के लिए इतना ही। Thank you everyone, good bye.